हुम नमस्षिवाई प्रिया दर्श्कूं मैं संध्या करकर वेलकम करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करने वाले हैं कि जुलाई के महीने में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहने वाली है इस वीडियो में मैं आपको मेश से ले के मीन बार राशियों की लव लाइफ के बारे में कुछ बताना चाहूंगी तो प्लीज वीडियो के एंड तक बने रहिएगा मात शुरू करते हैं हम मेश राशी वालों के दिए इस टैंक में जो आपकी लव लाइफ है उसमें आपको आपके पार्टनर का हमीशा सपोर्ट मिलता रहे अब बात करते हैं कि व्रिश्य वराशी वालों के लिए ये महिना कैसा रहनी वाला है जो लोग लव रिलेशन्शिप में है जो लोग लव कपल्स है उन लोगों के लिए टाइम बहुत बढ़ी आने वाला है क्योंकि इस टैंपे आपको आपके परिवार का सपोर्ट मिलने परिवार की सहमती मिलने वाली है, अगर आप अपने रिष्टे को आगे बढ़ाना चाहते हैं, शादी तक ले जाना चाहते हैं, तो आपका परिवार आपकी फूल सपोर्ट में रहने वाला है, तो ये टाइम आपके रिष्टे को बढ़ाने के लिए बहुत ही शुब रहेगा अब बात करते हैं कि मिथुन राशी वालों के लिए ये महिना कैसा रहने वाला है, इस टाइम पे आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा मन हो टाव हो सकता है, बेवज़ा की बातों पे नोग जोग हो सकती है, ट्रस्ट इशू हो सकते हैं, तो इस टाइम पे हãyादा या बोहत ही कrent अधाश्यन भादी इस टाहथ करूए आपके पार्टनर के की मधद्धध्टा हो परकाश कोतु यहां को किपने पर्टनर मोई अपने रिष्टके वहें अपनेathy को कायम रखा तो यह रिष्टा आपके लिए आप में अपनी मर्यादा को रहें तरक्क हे लिए भागय होदें के लिए बहुत ही इच्छा रहने वाला है बात करते हैं कि सिंग राशी ओलों के लिए जुलाई का महिना कैसा रहने है इस व chuck पे आपका पार्चनर आपको सपोर्ट करने वाला नहीं है आपने छो बी परवरे उनहां कि है कि आपका फ्रcorn जिससे आपको निराशा हो सकती है अब बात करते हैं कि कन्या राशी वालों के लिए जुलाई का महिना कैसा रहने वाला है जो लोग लव रेलेशनशिप में हैं इस ताइम पे आपका जो टाइम है वो बेवज़ा के लड़ाई जोड़ों में बीच सकता है मन मुटाव रह सकता है बहस हो सकती है तो इन चीजों से आपको थोड़ा सा बचने की जरूत होगी सावधानी से चलना होगा बात करते हैं तुला राशी वालों के लिए तुला राशी वालों के लिए भी जो टाइम है कोई बहुत ज़्यादा खास रहने वाला नहीं है आपके रिश्टों में कोई बहुत ज़्यादा इंप्रूव्मेंट होती हुए नजर नहीं आ रही है लेकिन कोई प्रॉब्लम भी इतनी नहीं नजर आ रही है तो यह जो टाइम है smoothly निकलेगा बहुत जादा इसमें excitement नहीं रहने वाली बहुत जादा कुछ enjoy वाली चीज़े नहीं रहने वाली है अब बात करते हैं वरिष्टिक राशी वालों के लिए कि जुलाई का महीना कैसा रहने वाला है यह टाइम आपके लिए full support में रहने वाला ह attraction भी बनी रहेगी और attachment भी full रहने वाली है एक दूसरे के लिए आपका जो प्यार है वो और भी जादा देरा रहने वाला है बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा बेवजह का शक एक दूसरे पर ना कीज़ेगा नहीं तो अच्छा बला जो रिष्टा है वो आपका खराब ह सकता है अगर्वाइज यह आपका जो टाइम है फुल सपोर्ट में रहने वाला है बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए यह जो टाइम है वो कैसा रहने वाला है इस टाइम पे आपका जो बेवजह की misunderstanding हो सकती है पुरानी बातों को लेके कोई ना कोई बात पे बहस हो सक अच्छा वला रिष्टा आपके हाथों से जा सकता है और बाद में पश्तावे के इलावा आपको कुछ भी मिलने वाला नहीं है मगकर राशी वालों के लिए जुलाइ का महीना कैसा रहने वाला है जो लब कपल आप ने पर जह संगर को कि लाइफ में कोई ना कोई आ सकता है उनको इस टाइम पे एक चीज का बहुत ज़्यान रखे चलने की जुरूत है कि इस टाइम आपको अपने पार्टनर का बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं तोड़ना है अगर आपने ऐसा किया तो आपकी चरित्र पर भी बहुत ज़्यादा आ गुरुदेव की किरपा से आपका जो रिष्टा है वो और भी ज़्यादा गहरा होने वाला है आपका लगाप और भी ज़्यादा बढ़ेगा इससे आपका जो रिष्टा है आगे बढ़ सकता है शादी तक बात जा सकती है और परिवार का भी सपोर्ट में सकता है तो ये मह गाइजाति का तूट सकता है तो इस बात का बहुत ज़्यान के इंद पर कंट्रोल रखें головvy रिच्टा के लिए आपं का महींना कैसा रहने वाला है मैं कुछ इप्स आपसे शैर करोंगीं कुछ उपायई करूंगीं जिससरे से अपका अलब रेलेशनशेट है वो अगर प्यार है वो सच्चा होगा और आपके लिए सबस्साइब ला करें filled आपने दिल की बातों को अपनी पार्टर से शेयर करें अगर कोई प्रॉब्रम है भी तो उसको बैट कर सॉल्व करने की कोशिश करें अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो आपका रिष्टा जो है डिफिनिटली आपका खीक रहने वाला है अब मैं बात करती हूं कि जिन लोगों को के रिष्तों में पुछ अबन चल रही है फिर पिवह पने रिष्टे को आगे बढ़ाना चाहते है या अगे ले जाया चाहते हैं तो कोट आपका रिष्टा है और धूसा कि अच्छी मारायन मंदिर में लखवान विश्नु है बहुत ही बढ़िया मिलने वाला है तो अमीद करते हैं कि जो जुलाई का महीना आपके लिए बहुत सारी खुशियां बहुत सारा प्यार लेकर आएगा तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए ओम नमस्षिवाई